नमस्ते साथियों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना से संबंधित आज के इस नई वीडियो में। तो साथियों, हाल ही में प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत लाभार्थियों के खाते में भारत सरकार द्वारा 18वीं installment जो है जारी किया गया, जिसके तहत दो हज़ार रुपये लाभार्थियों के खाते में जो है रिसीव हो चुके हैं। इसी बीच साथियों, आज के डेट में कुछ महत्वपूर्ण अपडेट इस योजना के तहत लाभार्थियों को दिए जाने वाले लाभ से जुड़ी निकल कर आई है, जिसमें साथियों ये बताया जा रहा है कि एक बार फिर से pm kisan samman nidhi yojana के तहत लाभार्थियों के खाते में दो हज़ार रुपये की जो राशि है वो भारत सरकार के कृषि मंत्रालय द्वारा ट्रांसफ़र किया जाएगा। और साथियों यहाँ पर यह भी बताया गया है कि कौन से लाभार्थी होंगे जिन्हें ये पैसे मिलेंगे और कितने तारीख को ये पैसे लाभार्थियों के खाते में डाले जाएंगे। तो साथियों पूरी जानकारी इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को स्टेप बाय स्टेप प्रोवाइड करूंगा कि कौन से राज्य के लाभार्थी होंगे जिन्हें ये पैसे मिलेंगे, लाभार्थियों की संख्या क्या होगी और किन्हें ये पैसे मिलेंगे और उसी के साथ कौन से तारीख को ये पैसे लाभार्थियों के खाते में ट्रांसफ़र की जाएगी। तो चलिए साथियों, बिना किसी देरी किए वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करते हैं, अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले ताकि इस प्रकार के कोई भी वीडियो हम कभी भी अपलोड करें तो सबसे पहले जानकारी आपको मिल सके। साथियों वीडियो में स्टेप बाय स्टेप मैं आप सभी को बताऊंगा कि कौन से राज्यों के लाभार्थी सम्मिलित होंगे, उसके बाद साथियों आ, कौन से लाभार्थियों को ये जो पैसे हैं वो मिलेंगे और कौन सी तारीख को ये पैसे जो है लाभार्थियों के खाते में ट्रांसफ़र की जाएगी। तो साथियों सबसे पहले तो मैं आप लोग को यहाँ पर क्लियर करना चाहूँगा कि ये जो पैसे हैं वो सभी राज्यों के लाभार्थियों के खाते में भारत सरकार के कृषि मंत्रालय द्वारा ट्रांसफ़र किए जाएंगे, जिसमें साथियों भारत के अंदर जितने भी राज्य और यूटीज़ हैं वो सम्मिलित होंगे, जहाँ पर pm kisan samman nidhi yojana की जो स्कीम है वो चलाई जाती है। अब साथियों मैं आप लोग को यहाँ पर बता देता हूँ कि आ, कौन से आ, साथियों लाभार्थियों को ये जो पैसे हैं वो मिलने वाली है। तो साथियों सभी लाभार्थियों को pm kisan samman nidhi yojana के तहत पोर्टल में रजिस्टर्ड होने के बाद एक रजिस्ट्रेशन नंबर मिला था। रजिस्ट्रेशन नंबर के माध्यम से जब लाभार्थी अपने प्रोफाइल को ओपन करते हैं तो उनके एलिजिबिलिटी स्टेटस के अंदर कुछ इस प्रकार से ऑप्शन जो है उन्हें देखने को मिलते हैं, जिसमें land seeding, e K Y C status और Aadhaar bank account seeding status, जिसमें नो और यस करके आपको देखने को मिलते हैं। अगर इनमें से कोई भी ऑप्शन में अगर आपका नो रहता है तो साथियों साथियों आपको जो है उस चीज़ को सही कराना पड़ता है, तभी आपको इस योजना के तहत जो लाभ है वो मिलते हैं। तो साथियों यहाँ पर जो अपडेट्स आए हैं उसमें यही बताया जा रहा है कि जिन भी लाभार्थियों का ई के वाई सी, लैंड सीडिंग या फिर Aadhaar bank account seeding status के अंदर नो होने के कारण उनका पैसा रुका हुआ था और उन्हें पैसे नहीं मिल रहे थे, तो ऐसे सभी लाभार्थियों को एक बार फिर से पैसे जो है ट्रांसफ़र किए जाएंगे। उसके लिए साथ ही ज़रूरी यहाँ पर दिशा निर्देश जो दिए गए हैं उसमें गाइडलाइन में बताया गया है कि उनके प्रोफाइल में ये तीनों चीज़ें यस होनी चाहिए, यानी कि लाभार्थियों को अपनी जो भी समस्या है उसे सॉल्व कराना चाहिए। तो साथियों अगर लाभार्थियों ने अपनी जो भी समस्या है उसे सॉल्व करा लिए हैं तो उनके खाते में एक नवंबर के बाद कभी भी pm kisan samman nidhi yojana के तहत जो राशि उनके बकाया है वो ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा, जिसमें भारत के अंदर सभी राज्य सम्मिलित होंगे, सभी ज़िले सम्मिलित होंगे और सभी प्रखंड सम्मिलित होंगे। लाभार्थियों की संख्या काफ़ी ज़्यादा है जिन्हें ये पैसे नहीं दिए जा रहे थे प्रोफाइल में समस्या होने के कारण। अब ऐसे लाभार्थियों को इस योजना के तहत जो पैसे हैं वो मिल पाएंगे, जो है इस योजना के लिए अब एलिजिबल हो जाएंगे।
और वो।
आगे आने वाले सारे लाभ उनके खाते में डायरेक्ट मिल सकेगा। तो साथियों, अगर जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें। इस प्रकार के और भी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।